आज हम देखेंगे how to use icon app जियां दोस्तों icon app को कैसे use कर सकते हैं आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है वैसे ही latest updates के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लें और bell इस एप का लोगो देखा दे रहा हूँ यह है इस एप का लोगो आपको इस एप को इंस्टॉल करना है यहाँ पर आप देख रहे हैं लिखा हुए icon caller ID calls and phone contacts उसके नीचे जिस भी organization ने इस एप को प्लिश्टोर पर प्रब्लिश किया उसका नाम दिया हुए icon phone dialer and contacts यहाँ प आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको कुछ permissions allow करना है तो यहाँ पर आप इसको allow कर दीजे इस वाद यहाँ पर आपको आगे बढ़ना है फिर यहाँ पर और भी कुछ permissions आपको देनी है तो simply आपको यहाँ पर इस permissions को दे देना है यहाँ पर देख रहे हैं इस तरीके से आप को एप की सारी permissions यहां पर अलाओ करनी पड़ेंगी फिर यहां पर आपको continue पर क्लिक करना है जैसे ही आप continue पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर automatically है आपके sim के number detect कर लेगा यहां पर आपको जिस भी sim से इसको register करना है जिस भी number से इसको register करना है this is me पर क्लिक करके उपर आपको अगर photo लगानी अपनी profile photo तो वो भी आप लगा सकते हैं यहां पर आप देख रहे हैं जैसे ही आप registration का पूरा procedure यहां पर complete कर लेंगे तो यहां पर आप देख रहे हैं फिर आपको पूरे आपके जो भी contacts हैं यहां पर उनकी यहां पर सारे आपको list आने लगेगी आप एक एक contact में जाके उनकी यहां पर photos भी लगा सकते हैं ताकि जब भी आपको call आए तो यह app जो है वो आपको with photo उन numbers को यहां पर display करेगी तो यहां पर आप देख रहे हैं इसको उपर slide कर सकते हैं आपके पूरे contacts यहां पर आ जाएंगे टाइल के form में यहां पर आपको number dial करना है तो उसका भी आपको center में option दिखाई दे रहा है आप देख रहे हैं आपको आपके contacts की यहां पर सारी detail मिल जाएगी या जो भी आपके इस app को install करने के बाद जो भी number आ रहे हैं या आपने जो dial किया है वो यहां पर आपको सारी list जो है वो यहां पर आपको दिखाई दे जाएगी यहांपे आप देख रहे हैं आप çünkü पे आप क्लिक करेंगे आपको यह directly उनके links देदेगा अगर आपको उस person की facebook profile पे पे जाना है तो आप देख रहें facebook profile पे आप अगर आप पने उसका address सेफ करके रएंगे तो nosa वाटसेप का उप्शन आ रहा है तो अगर यही सेम नंबर उसका वाटसेप पे भी रेइस्टरड है तो यहाँ पे आप क्लिक करके डिरेक्ली आप वाटसेप पे भी जा सकते हैं और यहाँ पे आपको जो प्रुफाइल का आइकन बना हुए दिखाई दे रहा है वो कॉंटेक को रेलेटली सेफ कर सकते हैं यहाँ पर आपको राइट हैंड साइट में फोटो को उप्शन दिखाई दे रहा है आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको फोटोज वाले सच्वन में चले जाएंगे जहाँ पर आपको इन कॉन्टेक्स से ठीप फोटो के सजजेशन आएगे तो जहाँ पे भी आपके contact में photos नहीं लगी हुई है तो आप वहाँ पे उन photo को select करेंगे तो यहाँ पे आपके contacts में वो photos जो है वो save हो जाएंगी, उसके राइट hand side में उपर आपको three lines दिखाई दे रही है, corner में आपको उस पे click करना है, उस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपक चलाने के लिए और भी option मिल जाते हैं, तो आपको सबसे पहला option दिखाई दे रहा है, अगर आपको एपका color change करना वो कर सकते हैं, अगर आपको context को show करने का format चेंज करना है, like tile format में या आपको list wise अगर इसको display कराना है तो वो कर सकते हैं, यहाँ पे आप sorting कर सकते हैं, अगर आपको A के A से लेके Z तक इस हिसाब से अगर आपको contact की list चाहिए, तो वो यहाँ पे और नाइस कर सकते हैं, उसके नीचे आपको organized favorite जो भी आपका favorite contact है, उसको यहाँ पे organize करने का option मिल जाता है, प्रीमियम option मिल जाता है, ताकि आप इसके और भी feature जो हैं, वो unlock कर सके हैं, उसके नीचे आपको block list manage करने का option मिल जाता है, अगर आपको किसी contact को block करना है, या unblock करना है, वो option मिल जाता है, फिर आपको उसके नीचे settings option मिल जाता है, आप उस पर जैसे ही click करेंगे, तो आप देखेंगे, जब भी आप यहाँ से call लगाएंगे, इस app से आप जब भी call ल नहीं चाहिए, यह दोनों option तो उसको आप uncheck भी कर सकते हैं, by default यह आपको check मिलेगा, उसके नीचे आपको dual sim option मिल जाता है, आप उसके जैसे ही click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, यह आप से पूछ रहा है कि prompt for each contact and calls, मतलब कि आप से पूछ रहा है, कि आप जब अपने according, उसके नीचे आप देख रहे हैं, message for incoming call, मतलब कि जब भी call आता है, अगर आप उसको cut करते हैं, तो आपको क्या वहाँ पर message सामने आले को बेजना है, उसका यहाँ पर option आ रहा है, यहाँ पर आप इस message को edit भी कर सकते हैं, उसके नीचे आपको app की language select करने का option आ रह अगर आपको search bar का option दिखाई दे रहा है, तो अगर आपको और भी context है या जो भी आपको यहाँ पे context है, या जो call आहे हैं, उनको यहाँ पर search करना है, तो आपको search का option मिल जाता है, आप sleeps से भी उसको search कर सकते हैं, जहां पर ओस 가서, आप उसको क्लिक करेंगे, तो आप यहाँ तो बोल के भी उन context को search कर सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे left hand side में corner में history option मिल जाता है तो जो भी आपने यहाँ पर calling करी होंगी या जो भी आपने यहाँ फंक्शन perform करेंगे वहाँ पर आप जाके उस history को भी चेक कर सकते हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे ही आप और call आया है की लगाया यह सारे option यहाँ पर आपको इस app में देख जाते हैं तो दोस्तों आप में देखा कैसे हमने icon app का यूज किया वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए